गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं दिनकर उपाध्याय अपने यूट्यूब चैनल से। आज हम पहुँच चुके हैं अपना खेत और आज हम यहाँ से आपको बताएँगे कि खेत में हो क्या रहा है क्या क्या परेशानियाँ आ रही है, कितना धान रोपाई हुआ है, नहीं हुआ है, ये सब के बारे में आपको विस्तृत जानकारी देने का प्रयास करेंगे। सो आप हमारे वीडियो को बिना स्किप किए हमारे वीडियो को आप ज़रूर वॉच करें, लाइक करें, शेयर करें और वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। तो देखिए, ये है धान का बिचड़ा। देख सकते हैं पानी के वजह से बिहार में बारिश की बहुत कमी हुई है, 45 परसेंट कम वर्षा हुआ है यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं खेत का क्या हालात है, पूरा दरार फटा हुआ है। और ये देखिए बिचड़ा, जो कि इसको कबाड़ कर दूसरे खेत में बुआई किया जाता है, लेकिन बारिश नहीं हुई है, जिसके वजह से आप देख सकते हैं कि सब कुछ बेकार हो गया है। और इधर कुछ मैंने अपने समरसेबल के थ्रू पानी चलाकर रोपाई भी की थी, लेकिन देखिए खेत का हालात क्या है। रोपा हुआ धान सब सूखने के कगार पे है। और देख सकते हैं कहीं कहीं पानी है, कहीं नहीं है। और हमारे पास में ये है खेत, ये देखिए इसमें तो धान रोपाई हुआ भी नहीं है, सब खेत पड़ती है। और मैंने किसी तरह बोरिंग चलाकर अपना खेत को पटाया और एक सवा बीघा खेत रोप चुका हूँ। तो आप देख सकते हैं, का सच ही कहा है दोस्तों कि अगर भगवान ने आपको सफलता का दरवाज़ा बंद कर दिया है तो आपको दुनिया का कोई शक्ति आपको सफल नहीं बना सकता है। तो आप देख सकते हैं मैंने कर्म कर दिया है, बाकी बात फल देना भगवान का काम है। तो आप देख सकते हैं इधर कहीं कहीं खेत में पानी है, कहीं नहीं है। इधर सूखा है, इधर पानी भरा हुआ है। और देख सकते हैं ये है हमारा पंप, बिजली आएगी तब जाके चालू होगा बोरिंग, उसके बाद पानी इस खेत में गिरेगा। इधर देख सकते हैं इस खेत में मूंग लगा हुआ है। बारिश नहीं होने के वजह से मूंग ऐसे ही लगा हुआ किसान छोड़ दिया है, क्योंकि अगर बारिश होता तो इसमें धान का रोपाई होता, लेकिन बारिश ही नहीं हुई है, जिसके वजह से मूंग ही लगा हुआ है अभी तक।
यही है किसान की ज़िंदगी हो भैया। पैसा निकाल के धान के रोपाई कीजिए, बारिश नहीं होगा जिसके वजह से धान का फ़सल बर्बाद हो जाएगा। किसान का इस पृथ्वी पर सुनने वाला कोई नहीं है, न सरकार, न यहाँ की व्यवस्था। चलिए, अगर वीडियो हमारा अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिए। खेती संबंधित और रेलवे जर्नी से संबंधित अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।